हम लोग मोमेंट पढ़ते हैं, मोमेंट का होता है ? तेंडेंशी ओफ फोर्स तु प्रोडूस रोटेशनल मोसन और टर्रिंग इफेक्ट इस मोमेंट उप फोर्स उसमें कहता है यह कोई मेरा औजैक्ट है यहां से फिक्स है लेकिन यहां से फिक्स नहीं है और इधर से हम फोर्स लगाते हैं तो यह सीधे नहीं जा करके यह कुछ इस स्टैप से मूर जा रहा है फिर फोर्स लगा रहा है इधर लेकिन मूर जा रहा है इधर फिर फोर्स लगा रहा है इस डिरेक्शन में और मेरा अब्जैक्ट जो है मूर जा रहा है वो क्या करें रोटेट कर रहा और यह जो फॉर्स की प्रविरती है the tendency of force to produce पर फॉर्स की जो प्रविरती फ्रविर्विर्ती प्रविर्टी प्रविर्डीवेश करता है rotational motion is called moment of force या इसी यह है turning effect of force is called moment जैसे मेरा यह कुई इसका एक Linda को पिसक्स करकेर फोर्स लगाते हैं तो इसमें टर्रिंग उफेक्ट प्रोडिव हबना से इसमें टर्रिंग उख्स प्रेट में इसके पर्पेंडिक कूलर है लेकिल यह बड़ी जो है गुम जा रहा है रोटेट हो जा रहा है तो यह जो होगा फोर्स की यह जो टेंडेंसी आपर विर्ती है इस चीज को हम मोमेंट करते हैं टर्नी इफेक्ट को हम मोमेंट करते हैं मोमेंट इस जनराली रिपर्जेंट एज डाट शाइन मोमेंट इस शाइन का दौरा रिपर्जेंट क्या जाता है मोमेंट एक जक्टर कोइंटिटी है इसलिए हम इस पर यह डारेक्शन दे जाते हैं और इस चीज को हम टॉर्क टॉर्क और टॉर्क बराबर फर्मॉला हता है न्यूटन मीटर मोमेंट कितने टाइप का हता है तो आप समझ सकते हैं कि कोई बड़ी कितने डारेक्शन में रोटेट हो सकता है एक इस साइड से या तो एक इस साइड से ऐसे ना रोटेट होगा जो घरी के दिशा यानि कलोक के दिशा में होगा वन टू थिरी फोर फाइव सिक्स ट्वेल तक इस साइड में कोई अबजेक्ट इस डारेक्शन में गुम रहा है तो इस से हम कलोक बाईज मोमेंट कहेंगे और यादी कोई घरी के उल्टा दिशा में कलोक 11, 10, 9, 8, 7, 5, 4, 3, 2, 1, 12 और कोई घरी के उल्टा कलोक के उल्टा दिशा में घुम रहा है तुसे कहेंगे अंटी कलोक बाईज मोमेंट तो मोमेंट मेरा जनरली टो ट्रैप्स का होता है फर्स्ट होता है कलोकवाइज और शकेंड होता है एंटी कलोकवाइज कलोकवाइज का नतलो यह इस तरह से उसे दिखाते हैं और एंटी कलोकवाइज को हम इस तरह से दिखाते हैं कि要भी की चीज को अगर एंटी को लगलाइज çok अखते हैं किसी चीज को मेँ खूंा रहें 1-2-3-4-5-0-0-0-0 जाथा तो इसे आम जर्डी्न सान्स से रिपरेंड heute आपका मान है तो महां पर नीगेटीव साइन लगाएए अगर शाइन नहीं लगाना है तो आप यह वाला साइन दे दिजे एंग कलोगौद थे चाहलब यह साइन दे आ दिजे एंटी कलोगवाई पोजिटिव या तो नीगेटिव यदि आपकोई दोनों मेकानिफूज होरे तो इसका डारेक्शन पता एक कलोगवाइज हो रहा है तो इसका कलोगवाइज डारेक्शन दे दिजिए और एंटी कलोगवाइज हो रहा है तो इसका एंटी कलोगवाइज का डारेक्शन दे दिजिए इस टाइप से कि एंटी कलोगवाइज का डारेक्शन या कलोगवाइज का डारेक्शन कि मोमेंट या टॉर्क टॉर्ट इन्टू पर्पेंडिकूलर डिस्टेज्ट मोमेंट को हम इस दूर की हेल्प से समझते हैं और यह चीज पर्फीक्स है यह फिक्स पॉइंट और इधर मेरा खुलने वाला है तो हम गेट के इस कौरनर पर फोर्प लगाते हैं और इस पॉइंट के आभावट हमको ममेंट निकलना है इस पॉइंट के बाव यहां पर कितना मोमेंट होगा तो इसका यह जो फोर्स का मेगनिचुड होगा फोर्स का मेगनिचुड होगा इसका पर्पेंडिकुलर डिस्टेंस फोर्स पर फोर्स पर जब 90 डिबरी का जो एंगल बनाएगा इस डिस्टेंस उसका ले लेंगे से खुला होगा इस पर जादी कोई फोर्स लगा रहे इसका यह डिस्टेंस होगा फोर्स पर पर्पेंडिकुलर 90 डिगरी का बना रहा होगा यह डिस्टेंस इसका यह फोर्स का मेगनिशुड और यह डिस्टेंस का जो मेल्टिपिकेशन होगा वो मेरा मोमेंट होगा और इसम यहां पे तो मेरा 90 degree नहीं बन रहा है, यहां पे लगवग लगवग रहा 110 का बन रहा है, तो इसमें का moment का रहा है, force into perpendicular distance ही होना चाहिए, तभी उसका moment निकल सकता है, तो इसका यह force का होगा line of action, हम पहले से जानते हैं, कि force को arrow से रिपरजेंट करते हैं, उसका state line को हम line of action करते और इसके line of action पे, कहीं पे तो 90 degree distance बनता होगा, इस point से, मान लेते हैं, यहां से बनता है, तो यह वाला जो distance होगा, यह वाला distance d, force का magnitude, और यह force के line of action पे, जो 90 degree का angle से जो distance बनेगा, वो distance होगा मेरा moment का, moment is equal to, force का magnitude and perpendicular कूलर इसके line of action of force, from this point.